अभी तक हमने Social Entrepreneurs के हवाले से जो बात की वो ज़्यादातर थ्योरेटिकल थी। Social Entrepreneurs कौन हैं, उनके क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं, उनकी कौन सी टाइप्स हैं, क्या कॉम्पिटेंसीज चाहिए होती हैं, ये सब चीज़ें हमने डिस्कस की। इस सेशन में मैं आपके साथ एक कामयाब सोशल एंटरप्रेन्योर की रियल लाइफ स्टोरी शेयर करूंगी, and it is no other than Doctor Muhammad Yunus. Doctor Muhammad Yunus, हम सब ने इनका नाम सुना होगा। अगर आपने इनका नाम नहीं सुना तो आपने ग्रामीण बैंक का नाम ज़रूर सुना होगा। डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ग्रामीण बैंक के फाउंडर, दोनों को 2006 में नोबेल पीस प्राइज़ दिया गया पुअरेस्ट ऑफ द पुअर की डेवलपमेंट के लिए, जो उन्होंने एफर्ट्स की बांग्लादेश में और जिस तरह से वो मॉडल पूरी दुनिया में रेप्लिकेट किया गया उस हवाले से। डॉक्टर मोहम्मद यूनुस मेरी आपकी तरह एक आम इंसान, एक आम से घराने में पैदा होने वाला बच्चा थे। 28 ऑफ जून 1940 को नौ बहन भाइयों में तीसरे नंबर पर वो चिटागोंग के एक गांव में पैदा हुए। 20 साल की उम्र में ग्रेजुएशन की, 1961 में चिटागोंग कॉलेज में लेक्चरशिप कर ली। 1965 में फुल ब्राइट स्कॉलरशिप पर अमेरिका में स्टडीज़ का मौका मिला, चले गए, वहाँ से पीएचडी की और वहीं पर प्रोफेसरशिप शुरू कर दी। 1971 में जब बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग हुआ तो जो नया मुल्क था उसमें ना सिर्फ वॉर बल्कि सैलाब जो उस साल आया उसकी वजह से काफ़ी तबाही हुई थी। पूरी दुनिया से बांग्लादेशीज़ जो हैं वो वॉलंटरली वापस आए ताकि वो अपने मुल्क की तामीर व तरक्की में हिस्सा ले सकें। उनमें डॉक्टर मोहम्मद यूनुस भी शामिल थे। डॉक्टर यूनुस जब 1972 में बांग्लादेश वापस आए तो उनकी इकनॉमिक्स में एक्सपर्टीज़ को देखते हुए गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश ने उन्हें प्लानिंग कमीशन में अपॉइंट किया। लेकिन डॉक्टर यूनुस को वो जॉब थोड़ी बोरिंग लगी और उन्होंने जल्द ही चिटागोंग यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर ली एज प्रोफेसर। वहाँ पर उन्होंने एक रिसर्च प्रोजेक्ट शुरू किया। 1974 में बांग्लादेश में एक कहत हुआ था जिसके बाद पॉवर्टी रिडक्शन के लिए रिसर्च की गई कि कैसे देहात की इकोनॉमी को बेहतर बनाया जा सकता है।
इस प्रोजेक्ट के हवाले से फील्ड वर्क करने के लिए डॉक्टर मोहम्मद यूनुस चिटागोंग के इलाके जोबरा नामी एक विलेज में उनका जाना हुआ, जहां उन्होंने poorest of the poor households को विज़िट किया। उन्होंने नोटिस किया कि औरतें छोटे छोटे काम करने के लिए सूद पर कर्ज़े लेने पर मजबूर हैं। मसलन उस इलाके में बांस होता है, बांस से टोकरियाँ, छोटा मोटा फर्नीचर बनाती हैं औरतें, उसको बेचती हैं, लेकिन जो मुनाफा आता है वो सूदखोर को सूद में चला जाता है। डॉक्टर यूनुस को लगा कि अगर इन औरतों को बग़ैर सूद के ये छोटे छोटे कर्ज़े मिल सकें तो शायद उनकी ज़िंदगी बेहतर हो जाए। लेकिन कोई बैंक उन औरतों को कर्ज़ा देने को तैयार नहीं था, क्योंकि उनके पास कोई गारंटीज़ नहीं थी, कोई मकान, कोई दुकान, कोई पैसा, सोना, कोई चीज़ नहीं थी जो वो रख कर बैंक से कर्ज़ा ले सकती। डॉक्टर यूनुस ने अपनी जेब से इन औरतों को कर्ज़ा देने का फ़ैसला किया। आप यकीन नहीं करेंगे, 27 यूएस डॉलर्स, 27 डॉलर, और उस वक्त डॉलर की कीमत भी इतनी ज़्यादा नहीं होगी। उन्होंने 42 औरतों को लोन में दिए। तकरीबन 60 सेंट्स बनते हैं एक औरत के। औरतों ने उस कर्ज़े पर 0.5 बांग्लादेशी टका मुनाफा कमाया हर औरत ने, तकरीबन ऑन एवरेज। यहाँ से माइक्रो फाइनेंस और माइक्रो क्रेडिट का आइडिया जो है वो शुरू हुआ, जिसका क्रेडिट डॉक्टर मोहम्मद यूनुस को जाता है। इसके बाद की कहानी जो है वो बहुत तेज़ी से चलती है। 1976 में ही डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने गवर्नमेंट के एक बैंक से कर्ज़ा लिया और बाय 1982 अट्ठाईस हज़ार औरतों को वो कर्ज़ा दे रहे थे। तब उन्होंने फ़ैसला किया कि वो अपना बैंक शुरू करेंगे, जिसका नाम उन्होंने ग्रामीण बैंक या विलेज बैंक रखा। आज ग्रामीण बैंक के अलावा ग्रामीण के बहुत सारे बिजनेसेस हैं, for profit, not for profit, और डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की एफर्ट्स जो हैं पोरेस्ट ऑफ द पुअर को माइक्रो फाइनेंस के ज़रिए से बेहतर बनाने के लिए वो सारी दुनिया में Social Entrepreneurship के एक मॉडल के तौर पर जानी जाती हैं। यही वजह है कि मैंने उनकी स्टोरी को आपके लिए as an inspiration, as a model चुना, क्योंकि लोग समझते हैं डॉक्टर यूनुस ने साबित किया कि गरीब लोग बॉन्साई ट्री की तरह होते हैं, वो जो छोटा सा दरख्त होता है जिस पे बहुत फल लगता है। गरीब को अगर मौका दिया जाए तो वो अपनी तरक्की के लिए सब कुछ कर सकता है। Thank you.